सत्थ श्रीय कल अज असीं पंजाब दे सारे प्यप्रान देली मोस्ट इंपोर्टेंट बुक साधा पंजाब करांगे चैनल ते असीं कंप्लीट कोर्स पंजाब जी के ते PDF अफ लेवल डिस्क्रिप्शन बुक्स देविचे करवांगे शुरू करदेया पाठन बर चार पंजाब दा मद कालीन इतिहास महमद गोरी ते दास कुत्बदिन एबक ने दास मसदी नहीं दखी अथे उसने 1206 AD तों 1210 AD तक राज किता इस तों पिछों एक होर सफल साशक सुल्तान इल्टूतमिस आया जिसने 26 साल राज किता इल्टूतमिस मगरों इस स्कुल दी महतंपुन शाशक रजिया सी परताकरूप विच ओहपार्थ दी पहली मेला शाशक सी एक हफसी दास जलाल उद दिन याकुट नाल पकपातीव तीरे कारण तुर्क रईसा ने उस के लाब बिद्रो कार देता सी उस दा पहला विलोई बिठंडे दा गवर्नर मलिक एक्तियार उद दिन अलतूनी सी उसने याकुट नू मार के रजिया नू बद्दिवना लेया मगरों इना हलातन तो बच्चन ली रजिया ने अलतूनी नाल व्या करवा लेया पर अजहा करके वी ओहो आजाद ना हो सकी 244 इसी बिच दिल्ली दे राते कैंथल नेडे उस दी उस दे पती समेत बहराम खान वल्लों हत्या कर दती गई इस तरह तिन साल अते कुझ कुमी हिन्या दे राजिकाल मगरों बेब सी विच ही रजिया दिमोत हो गई रजियतुबाद बहराम राजा बणया अते लगपक दो साल चाशन किता इसकराणी दा अगला महतमपुर्ण शाषक गयासू उद दिन बलबलन सी उसने 1260 एडी तों 1260 एडी तक देश दे नियमित तोर ते राज किता 20 साला लई सुल्तान नासिर उद दिन महुंबद देपरतान मंत्री होन दे नाते अते 20 साला लई दिल्ली दे सुल्तान रूप चरहा मुसल्मान ना दोरा किते जानवाले हमले तो बचा लई सरहांद विखे एक वड़ा किला बनाया गया मुगल चडपा लई पहला ही पार ते लालची अख़ा ठकाई बैठे जानवा बलबन ने अपने चचेरे परा शेरखान नू सरहांद अते नाल लगदे अलाक्यां दा गवर्नर बनाया ओहो शक्तिशाली गवर्नर सी जो बहुत हिम्मत वड़ा सी उसने कोशलता नाल मंगोलियां दवारा कीती कुस पैटनू नकारा कीता तरहांद अधा गवर्नर होण दे ना ते ओहो इन्ना शक्तिशाली ते प्रवाफसाली हो गया की बलबन ने उसनो अपनी होणद लई खत्रा समझना शुरू कीता इस तरह उसने शेरखान नू जहरता अधे अपने सबतो वड़े सपुत राजकुमार सुल्तान नू सरांद दा गवर्नर न जूट कीता अपने पिता दी महान जोगता ते पूरी संतुष्टी नालर राजकुमार सुल्तान ने इस सरादी खेतर नू कुशलता पूर्वक चलाया 1285 इस वी वेचे मंगोलन दे खलाफ लड़ाई विच मारे जान तक लड़ाई कीती बलबन इस दुखान तो उबर ना सकया अते 40 साला दे शाशन तो बाद उस दा दिल टुट गया काईकू बाड दास वांच दा आकरी बाशासी ओहो एक कमजोर शाशासी इस तो जिनालो दिन ने दिली दा तक्त खो लिया चार पेर दो खिलजी राजबन्श अधीन पनजाब खिलजी राजबन्श दे संस्थापक जलाल उद दिन खिलजी सन अला उद दिन खिलजी दा 1935 एडि विच्चे उस दे पान्जे ने ही कतल कर देता सि अला उद दिन इस वांच दा सब तो शक्ति-चाली साशन सी उस दे कार्चकाल दोरान मगोलिया ने पंजाव दे गवर्न तुगल खान ते वड़ी फोजनाड हमला कीता पर उस ने दुश्मन ते लसानी जित प्राफ्त कीती अल्ला उद दिन तेरासो छोड़ा इसवी विच लगबग 20 साल दे राज बाद मर गया 4.3 पंजाव विच तुगलक वांस दीन नी तेरासो भी इसवी विच ग्यासो उद दिन तुगलक ने रखी महमत तुगलक अते प्रोषा तुगलक इस वांस दे महतंपूर्ण सास को होई हन महमत तुगलक एक दुर अंदेशी प्रवक्ता सी जुदों की प्रोशात उगलक कर्यात्मक प्रिवर्ती दा मालक सी प्रोशात उगलक ने खेती वाड़ी वेच सुदार लेओं लई कई यतन कीते संचाई लई कई नहरा बना या गञ्या द्रिया सतलुच तो पंजाव देखेतना वेच संचाई लई एक नहर पड़वाई गई उहो नमे शहर बसोण दा शुकीन सी दुझे शहरां दे नाल नाल उसने पंजाव वेच शैर फ्रोश प्रोशा मगरों कई कमजोर शाशका कारण दिल्ली सल्तन ते टैटेरी हो गई दिल्ली सल्तन तुदी इसे निग्रदी हालत कारण ही 1390 सी वेच तैमूर ने पार्ते हमला कर देता दिल्ली सल्तन तो कमजोर होन कारण तैमूर दा मुकावला ना कार सकी सो तैमूर ने बुरी तरा इस देश दी लुट कुसुट किती काफी मात्रा विच लुट दा समाने कठा करन मगरों ओह पंजाब देरा अपड़ी देश बाफस मुड़ गया अजेहा परतीत हुंदा है कि ओह जिला अंबाला रूपनगर हुशार पुर अते कांगणा बलों दी पठान कोड विच्चों दी हुंदा होया जम्मू पोंचेया बापस जान दिया उस देरा विच जो वी आया उसने तैस ने सकार देता अजेही वी शंका है कि रूपनगर दिया पहाड़ियां विच रतन सिंग नाम दे राजे ने उस दा विरोध किता सी पर ओहो हार गया 454 पंजाव विच सैयद अते लोधी वंस सैयद वंस दा मोड़ी खिजर खान सी ओहो 1414 इसी विच तक ते वैठया पहला ओह तैमूर वलो नियुक्त किता गया पंजाव दा गवर्नर सी उस दे राजकाल दोरान सरांद दे ताटवर गवर्नर सुल्तान शा लोधी ने सारंग खान नू हराया सी सारंग खान ने खिजर खान दी हकूमत मनन तो इंकार कर देता सी सारंग खान शिवालग दिया पहारियां विच लुक गया अते मगरों उसनों रूप नगर विच मुड हारदा सामना करना पया 1421 विच खिजर खान मगरों मुबारक शाह आया उसने शाशन दुरान ही खोकरा दे मुखी जसरत ने उज़ोर चोकी दिल्ली विच अपना राज स्ताफित करना चाया उसने पहला ही पंजाब विच रूप नगर अतेसरहंद तक तबाई मचाई हो इसी उसने जलंदर तोलह उर्ताक दे लाक्यां दे गवर्नर अला दाद नूवी हरा दिता पर बाद विच जसरत नी मोत होगे मुबारक शाह मगरों मुहम्मत शाह अते अला उद दिन आलम शाह आए अला उद दिन आलम शाह ने दिल्ली दिव जाए बदाउं विच रैण दाम मन बना लिया सी प्रशाशन दी देख रेख लई उसने दिल्ली विच गवर्नर निजुप्त कीता इस मोके धलाब उठाउंदे आपन चोना सुक वंजा विच बहलोल लोधी ने दिल्ली ते कबजा कर लिया अते एक नमे वंश लोधी वंश दी स्तापना कीती बहलोल लोधी दे दिल्ली ते कबजा होन मगरों पंजाब होन दिल्ली दी मुसीबत दाराना रहा क्यूंकि दिल्ली दे संगाशन ते बैठन तो पहला ही ओ पंजाब दे मेदाना ती काबज सी अते इस समय तक बहादूर जेसरत दी भी मोत हो चुकी सी बहलो लोधी दे उत्तर दिकाई सिंक अंदर नूँ वी पंजाब विच किसे वी समस्या दा सामणा ना करना पया इब्राहीम लोधी दे शाशन दोरान ही बाबर दे हमला कार इतिहास बिच पंजाब मुड सुरख्या विच आया पंदरा सो भी इसी वी बिच बाबर ने पच्चमी पंजाब दे हमला कीता थे 1524 इसी वी विच लहोर दे कवजा कर लिया 1526 इसी वी बाबर ने पानी पद्धी लडाई विच इब्राहिम लोधी नो हराग के लोधी वँश दा अंत कर देता चारपेंड पंजाब विच मुगल सल्तनत पार्त विच पंजाब भाबर दे कबजे विच आउन वाला पहला सुबह सी भाबर 1585 तक लहोर दे शाही तक ते रहा इस तो बाद 1712 इसवी तक आगरा आते दिली देनालना लहोर नू समराज दिया तिन राजदा निया विच्चों इक मन्य जंदा सी 1526 इसवी विच बाबर हतों इबराहिम लोदी दिहार पिच्चों पंजाब मुगला दे अधिकार खेतर विच आ गया बाबर पंजाब अते उत्री पार्त दा पहला मुगल चाशिक सी बाबर दे हमल्या मोके पंजाब दी समाजिक अते तार्मिक स्थे ती असन तोक्स जनक सी कई संत महातमाते महात समाज सुदारक उस समय परचलित कुरितिया नो दूर करन दी कोशिच करन विच लगे होए सन ओहो सिखा अते मुसल्माना विचले मतपेद नू कटा ओन लई अपनी पूरी वाल लगा रहे सन इसे समय दोरान गुर्णानक देव जी जदोपार्त विच बाबर ने मुगल समराज सब थापित किता गुरू जी शेर्शा सुरी दे काल दोरान वी जीवत सन 1530 इसे विच बाबर धा जेठा पुत्र हमायू उस दा उत्तरातिकारी बनिया 1540 विच शेर्शा सुरी ने हमायू तो ताक्त खो लई शेर्शा सुरी द दोरान ही पंजाब दा मुझूदा खेतर उस दोरान वी जीवत समराज विच मिला जिता गया पर 1550 इसे विच हमायू अपना राजपाग मुड हासिल करन विच कामजाव हो गया अते उसने बैराम खान नुश्रा अंदा गवर्न नियूक्त गिता हमायू अते शेर्शा सुर दे विकास ते रोक ना लगाई। क्योंकि जहागीर एक कटर शाषक सी सिकतरम दी वद्धी परसिद्धी उस दियां अक्खा मिचरार कदी सी उसने गुरु अर्जन देव जी विरोध अगवाई कारन दा फैसला किता क्योंकि उस अनसार गुरु जी ने उस खेतर विच अपने कई सर्दा लुबना अले सन जि मतविद कारन गुरु जी नू बंदी वणा के अंत शिहीद कर दता गया स्थिती उस समय होर्मी महतवपुन हो गई जदो गुरु गोविंद सिंग जी ने अपने चेलिया नू शेस्तर विद्या देनी शुरू कर दिती अते हमालिया दिया पहारियां वेच अपनी हकूमत दा एक खेतर स्ताफिर करना शुरू कर दिता जहागीर ने गुरु जी नू कई पार्ती राजा समेत बंदी बना लेया अते उना नू गवालियर दे किले वेच कैद किता गया सुरसुसताईसी वेच जहागीर दी मोत हो गई अते उस दा पुत्तर शाजहा राजा बनेया गुरु सहब जो साजहा दिया शाही फोजा नाल कई लड़ाइया लड़निये पज्या पर गुरु जी मोगला खिलाप इनना लड़ाइया तो तंग आ चुके सान क्योंकि उन्ना अनुसार उन्ना दा मुख मानतम पहले गुरुवाँ दिया से ख्यामा नुद्लोका तक पहुचाना सी जो एजहे महोल वीच बिल्कुल भी संभव नहीं सी इसे करन गुरु जी ने किर्थकों सहर वसाया अते अपने आपनूता आव्मिक कारजां विच लीन कर लिया गुरु हर्राय जी जो की गुरु गुमिन सिंग जी दे उत्रकतकारी अते पोत्रे सन अपने दादा जी गनाडों काफी बक्रे सुबा दे सन उना ने एक वड़ी फोज दे नाल नाल एक शांदार कचेरी वी स्ताभिन किती एहे शाजहां दी बद किस्मती ही सी की 1688 इस्वी विच उस दे पुत्र ओरंग जेव ने उसनू गदी तो ला दता अते उस भलों ही चुणे गए उस दे जेठे पुत्र अते उत्रदगारी दाराकशो नू ही भी हरा दता शाजहां दी जिन्दगी दा बक्की समा 1688 आगरा जेल विच केदी वज्यों बित्या ओरंग जेव ने 1689 विच वेवहारिक रूप विच अपनी तास पोच्छी की थी अते निसंदे अकबर ते उत्तरदगारी विच्चों ओहो समतों परबल लडाकू सी दारगशो वलनों गुरु हर्राय जीतों आशिरवाद लेना ओरंग जेव नू चंगा ना लगा अते गुरु जी नू इस बरतारे ले संबन पेज की सफाई मगी गई 1601 इसवी विच गुरु जोती जोत समा गए अते गुरु गद्धी गुरु हर्क्रिशन जी नू सौप गए गुरु हर्क्रिशन जी बच्पन तों ही साधना विच लिन रहन दे संब अते सिखां विच उन्ना प्रती असीम प्यार ते सरदा सी पर 1604 इसी विच माता निकलन कारण ओहो स्वर्ग सदार गए अते उन्ना मगरों गुरु तेग बहादर जी गुरु बने गुरु तेग बहादर जी नू कश्मीरी पर्णता दी पुकार सुन दकातर ओरंग जेव वल्लों तसीहे देते गए ओरंग जेव ने गुरु सहव नू इसलाम को बुलन लेके हा उन्ना ने इनकार कर दिता अते ग्यारा नौंबर 1675 नू चानली चोग विखे उन्ना दासिर ताड़नाड़ो वक्त किता गया गुर्तेग बहादर जी दी शहादत ने उन्ना दे जवान पुत्र अते उत्रादिकारी गुरु गोविन सेंग जी नू जुल्म खिलाप तलवार उठान लई प्रेरिया 1698 इसी विच गुरु सहभ वलो अनांदपुर सहभ विखे खालसा पांत दी स्ताफना ने सिखा नू ताक्तवर कौम दे रूप विच उभा रहा गुरु जी ने स्रहांद नेडे मुगला खलाप कई गोरख लडाइआ लड़िया अते पहाडी राजय ने भी गुरु जी दा साध देता खाल्सा पांतली साजना मगरों गुरु जीनु मुगला के लाप लड़ाईया लड़निया पन्या उन्हा ने कई लड़ाईया जतीया पर 1744 वी विच अनादपुर विखे मुगल फोजा ने गुरु गोविन सिंग जीनु बेपस कर देता अते गुरु जीनु अनादपुर सहिव छेड़ना पया मुगल फोजा ने उन्हा दा दूर तक पिछा किता अते दुहां विचाले चमकोर सहिव नेड़े एक प्यारक युद्ध होया जिस विच गुरु सहिव दे दो पुतर सहिव जादा अजीत सिंग अते सहिव जादा जुजार सिंग ने साच दे मार्गते चल देया अपनिया जाना वारतियां गुरु सहिव दे दूज्जे दो पुतरां सहिव जादा फते सिंग ते सहिव जादा जोरावर सिंग जुनू शरहांद दे जालम नवाव जीर खान ने जूंदे ही निहां विच चनवारे ता स्तारा सो साते सी विच मुगल बादशा ओरंग जेब दी मोत हो गई अते इस मुगरों मुगला नार एक चड़प दोरां नदेड विखे एक अफ़कान वल्लों गुरु सहिव ते जानलेवा हमला किता गया पर ओना दे शागिर्द बंदा बहादर दी अगवाई हेट मुख बिद्रो पहला सरहांद अते फिर लहोर विखे होया पर 1715 इस भी दे अंत विच लहोर दे गवर्नर ने बंदा बहादर ते उस दे सात्यानू केर के गुर्दासपुर विखे बंदी वणा लेया ओरंग जे मगरों कई कमजोर राजे जी में बहादर शा पहला फारुक शियर अते महुम्मद शा आय जीना दे राजकाल दोरान मुगल ताकत दाल लगातार पतन हुंदा गया तनवार